Hi guys, welcome back to Pariksha Guru academy. आज लेकर आए हैं आपके लिए indian polity के 1000 प्रश्नों का निचोड़ का पार्ट फाइव। इससे पहले गाइस हम चार पार्ट करा चुके हैं, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। गाइस वीडियो शुरू करने से पहले प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें और हमारे Telegram channel group Pariksha Guru academy Bareilly को ज्वाइन करें। चलिए बिना देर करे शुरू करते हैं पहला क्वेश्चन। आ जाओ सारे बच्चे फटाफट। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, यस सर आ गए, बहुत अच्छे। चलिए देखते हैं पहला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 161। भारत का प्रधानमंत्री बनने के लिए अपेक्षित न्यूनतम आयु क्या है? 18 वर्ष, 21 वर्ष, 25 वर्ष या 35 वर्ष? तो क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर? ऑप्शन सी 25 वर्ष, क्योंकि ये डायरेक्ट लोकसभा से बनता है, तो लोकसभा की, लोकसभा का सदस्य बनने के लिए कितनी होनी चाहिए? 25 वर्ष। तो लोकसभा से ही प्रधानमंत्री बनता है, तो प्रधानमंत्री बनने के लिए कितनी होनी चाहिए? 25 वर्ष। अच्छा, राष्ट्रपति बनने के लिए न्यूनतम आयु कितनी होनी चाहिए? 35 वर्ष। और राज्यसभा का सदस्य बनने के लिए न्यूनतम आयु 30 वर्ष होना चाहिए। क्वेश्चन नंबर 162, उच्चतम न्यायालय में एक मुख्य न्यायाधीश के अलावा अधिकतम कितने अन्य न्यायाधीश हो सकते हैं? 28, 31, 26 या 21? तो कितने हो सकते हैं? तो इसके राइट आंसर की बात करें आपका हो जाएगा ऑप्शन बी 31। एक मुख्य न्यायाधीश के अलावा 31 हो सकते हैं, लेकिन प्रेजेंट टाइम में आपके टोटल 34 हो गए हैं मुख्य न्यायाधीश को लगाकर। क्वेश्चन नंबर 163, निम्न में से कौन से अनुच्छेद में समता के अधिकार का प्रावधान है? मतलब कि समानता के अधिकार का प्रावधान है। अनुच्छेद 14, अनुच्छेद 19, अनुच्छेद 20 या अनुच्छेद 18? तो इसके राइट आंसर की बात करें आपका हो जाएगा ऑप्शन ए, अनुच्छेद 14 से लेकर 18 तक। 14 से लेकर 18 तक समानता का अधिकार दिखाता है और 19 से लेकर 22 तक आपका स्वतंत्रता का अधिकार दिखाता है। फिर इसी तरीके से आपका शोषण के विरुद्ध अधिकार 23 से 24 दिखाता है, धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार 25 से 28 दिखाता है, संस्कृति एवं शिक्षा संबंधी अधिकार 29 से 30 दिखाता है और एक और होता है संवैधानिक उपचारों का अधिकार जो कि अनुच्छेद 32 बताता है।
चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं क्वेश्चन नंबर 164। भारत के महान्यायवादी की नियुक्ति कौन करता है? उच्चतम न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश, संसद, विधि मंत्री या राष्ट्रपति? चलिए बताइए, महान्यायवादी english में अटॉर्नी जनरल कहते हैं, तो अटॉर्नी जनरल की जो नियुक्ति होती है वो कौन से आर्टिकल के तहत होती है? तो कौन से आर्टिकल के तहत होती है? अनु-, अनुच्छेद 76 के तहत इसकी नियुक्ति होती है। और कौन करता है इसकी राष्ट्रपति? इसकी नियुक्ति कौन करता है? राष्ट्रपति। मैंने आंसर भी बता दिया। और ये कब तक अपने पद पर रह सकता है? ये आपका क्या नाम है, राष्ट्रपति जब तक चाहे इसे रख सकता है। और महान्यायवादी का काम क्या होता है? तो महान्यायवादी का काम होता है सरकार, सरकार को और राष्ट्रपति को कानूनी सलाह देना। क्वेश्चन नंबर 165, भारत में योजना आयोग का गठन कब हुआ था? 1948 में, उन्नीस सौ उनचास में, 1950 में या 1951 में? तो क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर? जल्दी से फटाफट कमेंट करें। और योजना आयोग के पहले अध्यक्ष और उपाध्यक्ष कौन थे? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, 1951 में। इसके पहले आयोग के अध्यक्ष कौन थे? पंडित जवाहरलाल नेहरू, जो कि पहले हमारे भारत के प्रधानमंत्री हैं। और पहले उपाध्यक्ष कौन थे? तो वो थे अहलूवालिया। मैंने अभी दो दिन पहले कराया है। क्वेश्चन नंबर 166, भारतीय संविधान में राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत किस देश के संविधान से लिए गए हैं? कनाडा से, यूनाइटेड किंगडम से, यूएसए से या आयरलैंड से? राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत, इसे english में बोलते हैं डिस्क्रिप्टिव प्रिंसिपल। अच्छा, जो राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत होते हैं ये आपके कौन से भाग में आते हैं? भाग तीन में, 36 से लेकर इक्यावन तक। कौन से? 36 से लेकर इक्यावन तक। तो कहाँ से लिए गए हैं? या इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, आयरलैंड से। क्वेश्चन नंबर 167, भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची में कितनी भाषा, किन भाषाओं की संख्या है? 15, 18, 22 या 14? तो आठवीं शेड्यूल जो है अपना, जिसे हिंदी में अनुसूची कहते हैं, उसमें कितनी भाषाएं शामिल हैं? तो आपकी 22 भाषाएं शामिल हैं। और लास्ट कौन सी चार भाषाएं ऐड की गई थी? बानवे संविधान संशोधन 2003 के द्वारा कौन सी ऐड करी गई? डब्ल्यू डी एम एस। ऐसे करके आप ट्रिक से याद कर सकते हैं। बानवे नाइन्टी टूवें संविधान संशोधन 2003 के द्वारा चार भाषाएं ऐड की गई, W D M S, Bodi, Dogri, Maithili और संताली। देखिए गाइस, को, कोई भी चीज़ होती है आप उसकी अपने दिमाग से सोचिए, कोई ट्रिक बना ले। अब मैंने इस चीज़ को कैसे याद किया? डब्ल्यू डी एम एस और बानवे संविधान संशोधन 2003, तो एक ही बार में याद हो गया।
क्वेश्चन नंबर 168, भारत में कागजी नोट मद्रास को, मुद्रा को, ये मुद्रा होगा, मुद्रा को जारी करने का पूर्ण अधिकार किसके पास है? भारत सरकार, वित्त आयोग, भारतीय रिजर्व बैंक या सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया? तो भारत में कागजी नोट मुद्रा को जारी करने का पूर्ण अधिकार किसके पास है? तो क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर? ऑप्शन सी, भारतीय रिजर्व बैंक। कभी-कभी ये क्वेश्चन आता है कि एक रुपए के नोट पर किसके हस्ताक्षर होते हैं, तो एक रुपए के नोट पर वित्त मंत्री के। देखते हैं क्वेश्चन नंबर 169, भारतीय संविधान ने कितनी भाषाओं को मान्यता दी है? अब ये मान्यता दी है ये पूछ लिया, 16, 14, 15 या 22। तो कितनी भाषाओं को दी है? ऑप्शन डी, 22 भाषाओं को। देखते हैं क्वेश्चन नंबर 170, संविधान में कितने प्रकार के आपात का, आपातकालों का मतलब इमरजेंसी का प्रावधान है? 1, 2, 3 या 4? मतलब भारत में कितने, संविधान में कितने तरह की इमरजेंसी हैं? तो कितने तरह की इमरजेंसी है? तीन तरह की इमरजेंसी है। नंबर एक आपका तीन सौ बावन, नंबर दो तीन सौ छप्पन और नंबर तीन तीन सौ साठ। तो कितने तरह की? तीन तरह की इमरजेंसी है। तीन सौ बावन क्या होती है आपकी? नेशनल इमरजेंसी होती है। तीन सौ छप्पन जो होती है वो आपकी राज्यों में अगर कोई विवाद होता है, राज्य में कोई भी दिक्कत आती है तो तीन सौ छप्पन लागू होती है। और वित्तीय वाली कौन सी होती है? तीन सौ साठ, अनुच्छेद तीन सौ साठ होता है जो कि वित्तीय आपातकाल होता है। भारत में अभी तक तीन सौ साठ नहीं लगी है। क्वेश्चन नंबर 171, संसद के दोनों सदनों का संयुक्त सत्र को कौन बुला सकता है? राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, लोकसभा अध्यक्ष या उपराष्ट्रपति? तो संसद के दोनों सदनों को कौन बुला सकता है? तो इसके राइट आंसर की बात करें तो आपका हो जाएगा ऑप्शन ए, केवल राष्ट्रपति दोनों, मतलब संसद के दोनों सदनों का संयुक्त सत्र को राष्ट्रपति बुला सकता है। और इसकी अध्यक्षता कौन करता है? तो लोकसभा अध्यक्ष करते हैं। 172 देखते हैं, केंद्रीय मंत्री परिषद के विरुद्ध अविश्वास प्रस्ताव कहाँ प्रस्तुत किया जाता है? केवल राज्यसभा में, केवल लोकसभा में, लोकसभा तथा राज्यसभा दोनों में, राज्यसभा की विधानसभाओं में।
तो केंद्रीय मंत्रिपरिषद के विरुद्ध अविश्वास प्रस्ताव कहाँ किया जाता है? जाहिर सी बात है, मंत्रिपरिषद कहाँ से बनते हैं आपके? लोकसभा से। तो ये कहाँ प्रस्तुत किया जाएगा? केवल लोकसभा में। क्या हो जाएगा इसका right answer? Option B. Question number 173, मूलभूत अधिकारों की सूची में किस संविधान संशोधन द्वारा संपत्ति के अधिकार को हटाया गया? बयालीसवें, बासठवें, या चवालीसवां या तैतालीसवां? तो आपके फंडामेंटल राइट जिसे english में बोलते हैं, किस संविधान संशोधन द्वारा संविधान संपत्ति के अधिकार को हटाया गया? कुछ लोगों ने ए कर दिया, कुछ लोगों ने सी कर दिया, इसी में कंफ्यूज हो गए। लेकिन इसका सही, कुछ बच्चों का सही आंसर आ रहा है। तो क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर? ऑप्शन सी, चवालीसवां संविधान संशोधन 1978 के द्वारा संपत्ति के अधिकार को हटा दिया गया। संपत्ति के अधिकार को हटा दिया गया, जो पहले क्या था आपका मूल अधिकार में शामिल था। उन्नीस, आर्टिकल उन्नीस वन एफ को हटा दिया गया और अब इसे किस कहाँ पर पहुँचा दिया? ये आर्टिकल 300 ए में और भाग 12 में चला गया है। अब ये कानूनी अधिकार हो गया है। क्वेश्चन नंबर 174, भारत के राष्ट्रपति पद के लिए निर्धारित अधिकतम आयु सीमा क्या है? अट्ठावन वर्ष, 60 वर्ष, बासठ वर्ष या कोई अधिकतम आयु सीमा नहीं है? वैसे गलत करा इसमें, बासठ की जगह पैंसठ वर्ष रखते हैं तो बच्चे ज़्यादातर पैंसठ वर्ष लगा देते हैं। चलिए ये कट कर दिया मैंने, बासठ वर्ष, अब पैंसठ रख दिया। अब बताइए कौन सा आंसर ठीक होगा? कुछ तो पैंसठ ही सही कर देंगे, बोले ये ठीक है पैंसठ। चलिए मैं बता देता हूँ। देखिए, राष्ट्रपति पद के लिए निर्धारित अधिकतम आयु सीमा कोई अधिकतम सीमा नहीं है, समझ गए? ये होगा इसका right answer. Question number 175, Lok Sabha आयोजित करने के लिए अपेक्षित गणपूर्ति कोरम क्या है? One by six, one by eight, one by ten या वन बाई फाइव? तो इसके राइट आंसर की बात करें आपका हो जाएगा option C one by ten, जिसका जिक्र अनुच्छेद हंड्रेड में दिया गया है। इसका मतलब क्या होता है कि संसद चलाने के लिए वन बाई टेन सदस्य होना अनिवार्य है। इसका मतलब ये होता है गणपूर्ति कोरम का। क्वेश्चन नंबर 176, संसदीय प्रकार की सरकार में बराबर बालों में पहला होता है वह कौन है? ये क्वेश्चन एज इट इज आया था, बस ये बालों जो है ये इस तरीके से लिखा हुआ है।
सोचिए किस टाइप का क्वेश्चन है। ये इस तरीके से लिखा है बालों, वो बाल वाला जो होता है ना, सर वाले बाल, वो वाला लिख दिया इन्होंने, कोई नहीं। तो बताएं, संसदीय प्रकार की सरकार में बराबर बालों में पहला होता है वह कौन है? राष्ट्रपति होता है, प्रधानमंत्री, विपक्ष का नेता या निचले सदन का अध्यक्ष? देखिए, जो मंत्रिपरिषद में पहला होता है, मंत्रिपरिषद का अध्यक्ष कौन होता है? तो आपका मंत्रिपरिषद का जो अध्यक्ष होता है वो राष्ट्रपति होता है। लोकसभा का अध्यक्ष लोकसभा अध्यक्ष होता है। तो क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर? तो क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर? ऑप्शन बी, प्रधानमंत्री। क्वेश्चन नंबर 17, निम्न में से किस भारतीय राज्य की राज्यभाषा अंग्रेजी है? नागालैंड, त्रिपुरा, असम, मणिपुर। तो क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर? इजी क्वेश्चन है, सबके आगे आंसर ए, सबके नागालैंड। चलिए देखते हैं आगे क्वेश्चन नंबर 178। भारतीय संसद में लोक लेखा समिति का अध्यक्ष होता है विपक्षी दल का नेता, लोकसभा का अध्यक्ष, लोकसभा का उपाध्यक्ष या राज्यसभा का उपाध्यक्ष? तो भारतीय संसद में लोक लेखा समिति का अध्यक्ष कौन होता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा विपक्षी दल का नेता। लोक लेखा समिति में कितने लोग होते हैं? लोक लेखा समिति में आपके कुल 22 लोग होते हैं। इसका कार्यकाल कितना होता है? एक वर्ष का होता है। लोक लेखा समिति का कार्य क्या होता है? ये क्यों बनाई जाती है समिति, कमेटी बनाई क्यों जाती है? तो ये जो संसद में जो भी सरकार खर्च करती है उसकी देखरेख के लिए ये समिति बनाई जाती है। इसमें 15 लोकसभा के सदस्य होते हैं और 7 राज्यसभा के सदस्य होते हैं। चलिए बढ़ते हैं आगे क्वेश्चन नंबर 179 की तरफ। भारत में पंचायत राज प्रणाली संविधान के किस अनुच्छेद के निर्देश के अंतर्गत शुरू की गई? 32, 40, 45 या 51? पंचायत राज प्रणाली आपके कौन से आर्टिकल के अंतर अंतर्गत आते हैं, कौन सी अनुसूची में आती है? तो 11वीं अनुसूची में। और इसमें कितने विषय शामिल हैं? तो इसमें आपके 29 विषय शामिल हैं। पंचायत राज प्रणाली का कौन से संविधान संशोधन के अंतर्गत आई? चौहत्तरवा बहत्तरवा संविधान संशोधन उन्नीस सौ तिरानवे के द्वारा। देखिए कितने बता दिया। और पहली पंचायत राज प्रणाली कहाँ लागू की गई? तो आपका उन्नीस सौ उनसठ में राजस्थान के नागौर जिले में।
तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा ये बताइए। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी 40। तो जो आपका पंचायत राज प्रणाली आता है वो आपके किसके अंतर्गत आता है? राज्य के नीति निर्देशक तत्व को। पंचायत राज्य को राज्य जो है गठन करेगा और इन्हें और शक्तियां प्रदान करेगा, जिससे कि ये स्वतंत्र रूप से और अच्छे से कार्य कर सकें। क्वेश्चन नंबर 180, पहले अविश्वास प्रस्ताव और दूसरे अविश्वास प्रस्ताव के बीच कितना अंतर होना चाहिए? 2 महीने, 3 महीने, 6 महीने या 9 महीने? तो कितना होना चाहिए? इसका राइट आंसर बात करें तो ऑप्शन सी 6 महीने। देखिए एक चीज़ मैं बता देता हूँ, एक ट्रिक बता देता हूँ। जो अविश्वास होते हैं वो ज़्यादातर मैक्सिमम टाइम आपका 99% जो होता है वो 6 महीने तक होता है। कुछ प्रस्ताव होते हैं 14 दिन, जैसे कि वो धन विधेयक वाला होता है 14 दिन में, तो 99% जो जितने भी विधेयक होते हैं वो 6 महीने के अंतराल पर चलते हैं, ये ध्यान रखें। अगर कुछ नहीं समझ में आता तो आप 6 महीने लगा सकते हैं। गाइस ये बैच आपका यूपीएसआई के लिए बहुत ही मददगार साबित होगा, क्योंकि ये इतनी बढ़िया, मैं आपको देखिए कैसे आपने थ्योरी वाइज बहुत पढ़ लिया है, आपके पास बुक भी होंगी, ऐसा तो है नहीं कि आप पहली बार पढ़ रहे हैं, तो आपके पास बुक भी होंगी, बहुत सारा मटेरियल आपके पास होगा, कोचिंग से काफ़ी चीज़ें आपने पढ़ी होंगी थ्योरी वाइज। लेकिन क्या है, ये तरीका सर ने मुझसे बोला था, तो ये तरीका बहुत बेस्ट है। इससे क्या होगा, आपको साथ ही साथ कुछ ही रिवाइज़ करने की ज़रूरत ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी, क्योंकि इसमें सारी चीज़ें आपकी रिवाइज़ होती चली जाएंगी। आप अभी वीडियो देखना मेरी और वीडियो के लास्ट तक देखना, आपको कितने के मैक्सिमम मैं बता रहा हूँ, आपको कम से कम मैं 100 क्वेश्चन याद करा दूंगा, गारंटेड। हालांकि 40 क्वेश्चन होते हैं, लेकिन गारंटेड है कि 100 क्वेश्चन याद हो जाएंगे आपको। बस हमारे साथ रेगुलर बने रहिए। चलिए बढ़ते हैं आगे, देखते हैं क्वेश्चन नंबर 181। निम्न में से कौन सी नियुक्ति भारत के राष्ट्रपति के अधिकार में नहीं है? भारत का मुख्य न्यायाधीश, अध्यक्ष वित्त आयोग, थल सेना अध्यक्ष या लोकसभा अध्यक्ष? तो कौन सी नियुक्ति भारत के राष्ट्रपति के अधिकार में नहीं है? तो क्या हो जाएगा इसका right answer? Option D, Lok Sabha अध्यक्ष की नियुक्ति भारत के राष्ट्रपति के अधिकार में नहीं है। बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर एट्टी वन एट्टी टू की तरफ। निम्न में से किस स्थिति में बंदी प्रत्यक्षीकरण रिट जारी की जाती है? संपत्ति की हानि, अतिरिक्त कर की वापसी, दोषपूर्ण पुलिस नजरबंदी या भाषण की स्वतंत्रता का उल्लंघन। अच्छा, ये बंदी प्रत्यक्षीकरण किसमें आता है? तो ये आपका आता है अनुच्छेद 32 में, जिसे संवैधानिक उपचारों का अधिकार कहा जाता है, अनुच्छेद 32 में। और इसी को हृदय की आत्मा कहा है किसने? हमारे संविधान के जन्मदाता डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी ने।
तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी, दोषपूर्ण पुलिस नज़रबंदी। अगर पुलिस किसी को नज़रबंद तरीके से पकड़ लेती है तो ये हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट निरुद्ध व्यक्ति के लिए ये रिट जारी करता है। क्वेश्चन नंबर 183, भारत में निम्न में से किस पर किए गए खर्चे के लिए हर वर्ष बजटीय का, बजट का अनुमोदन लेने की ज़रूरत नहीं होती है? रक्षा पर, प्राकृतिक संकट पर, समेकित निधि पर या आकस्मिकता निधि पर? ये क्वेश्चन आपके ऊपर डिपेंड करेगा कि आप इस क्वेश्चन को कैसे सोचते हैं। देखिए, रक्षा जो होता है वो important है, रक्षा, रक्षा के लिए होना ही चाहिए, हर साल बजट पेश किया जाता है। समेकित निधि, ये जो होता है मतलब राज्यों में जो समेकित निधि का मतलब होता है फंड, तो उसके लिए फंड भी देना ज़रूरी होता है क्योंकि राज्य में चलाने के लिए। आकस्मिकता मतलब कि अचानक से कोई भी आपदा आ जाए तो उसके लिए भी एडवांस रखा जाता है। लेकिन एक ऐसी चीज़ इसमें ऑप्शन के हिसाब से तो आपका हो जाएगा ऑप्शन बी, प्राकृतिक संकट जो होता है उसके लिए हर वर्ष खर्च, खर्च का मतलब ज़रूरी नहीं है। क्वेश्चन नंबर 184, भारत, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की? जवाहरलाल नेहरू, दादाभाई नौरोजी, फिरोज शाह मेहता या व्योमेश चंद्र बनर्जी? बहुत अच्छे, सबका डी आंसर आ गया, Vyomesh Chandra W C Banerjee, option D. भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना कब हुई? तो अठारह सौ पिचासी में महाराष्ट्र के संस्कृत गोकुलदास स्कूल में। और इसमें पह-, के पहले कितने सदस्यों ने भाग लिया? तो पहले बहत्तर सदस्यों ने भाग लिया। और इसकी स्थापना किसने की थी? एक अंग्रेज अधिकारी ए ओ ह्यूम ने की थी। अरे इतनी देर में तो मैं आपको रटा दूंगा पूरी, एक भी सिंगल क्वेश्चन आपका कहीं भी बाहर नहीं जाएगा। निम्न में से किस सन में भारतीय नागरिकों को मौलिक कर्तव्य संविधान में शामिल किए गए? उन्नीस सौ बावन, उन्नीस सौ छिहत्तर, उन्नीस सौ उनासी या उन्नीस सौ इक्यासी? ये बात कर रहा है आपका किसका? फंडामेंटल ड्यूटीज की। तो मौलिक कर्तव्य आपके कौन से भाग में आते हैं? तो मौलिक कर्तव्य आपके आते हैं भाग चार का में। किसमें आते हैं? भाग चार का में। और इसके लिए एक अलग से सेपरेट कौन सा आर्टिकल बना हुआ है? तो इक्यावन का। अच्छा ये बताइए, फंडामेंटल जो आपके ड्यूटी है, मूल कर्तव्य को किस, किसकी सिफारिश पर शामिल किया गया था संविधान में? तो किसकी सिफारिश पर? स्वर्ण सिंह समिति की सिफारिश पर। तो ये बयालीसवें संविधान संशोधन मौलिक कर्तव्य को शामिल किया गया उन्नीस सौ छिहत्तर के द्वारा।
चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं क्वेश्चन नंबर 186। राष्ट्रपति राज्यसभा के लिए उन व्यक्तियों से जो कला, साहित्य, सामाजिक सेवा आदि के क्षेत्र में ख्याति प्राप्त हैं, निम्न में से कितने व्यक्तियों का नामांकन कर सकते हैं? चार, आठ, बारह या डी उपयुक्त में से कोई नहीं। तो कितने व्यक्ति कर सकते हैं? इसका तो सभी को आंसर आता होगा बारह। क्वेश्चन नंबर 187, नागरिकता प्राप्त करने के लिए शर्तें निर्धारित करने वाला सक्षम निकाय कौन सा है? चुनाव आयोग, राष्ट्रपति, संसद या ऑप्शन डी संसद और विधानसभाएं। तो क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर? जल्दी से बताएं कमेंट करके। हाँ, सबके कमेंट आ रहे हैं, देख रहे हैं, बढ़िया, बहुत अच्छे गाइस। तो इसका राइट आंसर क्या हो गया? ऑप्शन सी संसद। देखिए, नागरिकता से कोई भी संबंधित कानून संसद में लाया जा सकता है, ओनली संसद में, और संसद इसे बना या बिगाड़ भी सकता है। क्वेश्चन नंबर 188, संसद की किस वित्तीय समिति में राज्यसभा का कोई प्रतिनिधित्व नहीं होता है? लोक लेखा समिति, प्राक्कलन समिति, लोक उपक्रम समिति या व्यय समिति। तो क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर? राज्यसभा का कोई भी प्रतिनिधित्व नहीं होता है, तो किसमें वो नहीं होगा आपका? ऑप्शन बी प्राक्कलन समिति में। इसमें 30 सदस्य होते हैं। इसका भी कार्यकाल एक वर्ष का होता है। इसका भी काम क्या होता है? इसका भी काम यही होता है कि संसद की और उसमें देखभाल करना। तो इसका क्या होता है काम? देखभाल करना। लेकिन इसमें राज्यसभा का कोई भी सदस्य नहीं होता, इसका भी कार्यकाल एक वर्ष का ही होता है। चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं क्वेश्चन नंबर 189। भारतीय संविधान नागरिकों के लिए आर्थिक न्याय किसके माध्यम से सुनिश्चित करता है? मौलिक अधिकारों से, मौलिक कर्तव्यों से, प्रस्तावना से या राज्य के नीति निदेशक सिद्धांतों से? तो किससे सुनिश्चित करता है आर्थिक न्याय? गाइस अगर किसी को हिंदी में प्रॉब्लम होती है तो वो बता दे, मैं उसके लिए english में भी बोल दूंगा, क्योंकि ये सारे वर्ड मैं english में भी बता सकता हूँ। देखिए, मौलिक अधिकार आपका english में कहते हैं फंडामेंटल राइट, मौलिक कर्तव्य को फंडामेंटल ड्यूटीज, प्रस्तावना को प्रेम्बल बोलते हैं, राज्य के नीति निदेशक सिद्धांत को आपका डिस्क्रिप्टिव प्रिंसिपल्स बोला जाता है। तो क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर? ऑप्शन सी प्रस्तावना से। आर्थिक न्याय किसके माध्यम से सुनिश्चित करता है? प्रस्तावना से, प्रेम्बल से। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 190 की तरफ। संविधान की व्याख्या कौन करता है? विधानमंडल, कार्यपालिका, न्यायपालिका या राष्ट्रपति?
तो संविधान की व्याख्या कौन करता है? बहुत बढ़िया, एक दो के राइट आंसर आ गए। तो क्या हो जाएगा इसका? ऑप्शन सी, न्यायपालिका। तो संविधान की व्याख्या कौन करता है आपका? न्यायपालिका। चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं क्वेश्चन नंबर आगे। तो क्वेश्चन नंबर 191, स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद कांग्रेस का प्रथम विभाजन कब हुआ? 1950, 1951, 1969 या 1984? बहुत अच्छा क्वेश्चन गाइस, देखते हैं कितने लोग इसका सही आंसर देते हैं। तो क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर? ऑप्शन सी, उन्नीस सौ उनहत्तर। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर 192, निम्न में से कौन सा प्रशासन पर विधायी नियंत्रण के अंतर्गत नहीं आता है? शून्यकाल, स्थगन प्रस्ताव, बजट सत्र, कोई विधेयक निरूपण। विधायी के अंतर्गत नहीं आता है। तो कौन सा नहीं आता है? जल्दी से बताएं, कमेंट करें। तो क्या हो जाएगा इसका right answer? Option C, budget सत्र जो होता है वो प्रशासन पर विधायी नियंत्रण के एग्जीक्यूटिव कंट्रोल में नहीं आता है। क्वेश्चन नंबर 193, सार्वजनिक पद का अधिकार है नागरिक को, आर्थिक, नैतिक या फिर राजनीतिक। तो सार्वजनिक पद का अधिकार क्या है आपका? ऑप्शन सी, नैतिक अधिकार। सार्वजनिक पद का अधिकार कैसा है? नैतिक अधिकार। देखते हैं क्वेश्चन नंबर 194, अप्रत्याशित अप्रत्याशित व्यय संसद के पूर्व अनुमोदन के बिना किस निधि से किया जाता है? भारत की संचित निधि से, भारत की आकस्मिकता निधि से, लेखानुदान से या राजकोष से। जो मतलब अप्रत्याशित व्यय जो होता है संसद के पूर्व अनुमोदन के बिना किसकी निधि से, किस बिना किस निधि से किया जाता है? तो जाहिर सी बात है जो पता नहीं है वो किससे होगा आपका? निधि का मतलब होता है फंड। आपका क्या होता है? फंड। तो जो अचानक से होता है उसके लिए यूज होता है अप्रत्याशित व्यय, जो मतलब प्रत्याशित नहीं होता है। तो क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी, भारत की आकस्मिकता निधि से। क्वेश्चन नंबर 195, नगर पालिका द्वारा बनाए गए कानून को कहते हैं साधारण कानून, निर्णय कानून, विधि का नियम या फिर प्रशासनिक कानून।
न्यायपालिका द्वारा बनाए गए कानून को कहते हैं। क्या कहते हैं? जल्दी से बताएं, कमेंट करें। देखिए न्यायपालिका जो भी कानून बनाता है वो क्या होता है? निर्णय लास्ट माना जाता है। तो क्या हो जाएगा इसका लास्ट आंसर? निर्णय कानून। क्वेश्चन नंबर 196, संसदीय प्रकार की सरकार की एक प्रमुख विशेषता है कार्यपालिका नियत कार्यालय, कार्यपालिका लोगों के प्रति उत्तरदायी होती है, कार्यपालिका विधानमंडल से अलग होती है, संसद के प्रति मंत्रिपरिषद का सामूहिक उत्तरदायित्व। देखिए संसदीय प्रकार की जो एक प्रमुख विशेषता वो क्या होती है? देखिए कार्यपालिका लोगों के प्रति तो उत्तरदायी होती है, उत्तरदायी नहीं होती क्योंकि वो डायरेक्ट जनता से आते हैं। तो प्रमुख जो विशेषता, मेन जो विशेषता होती है वो क्या होती है? संसद के प्रति मंत्रिपरिषद का सामूहिक उत्तरदायित्व। क्वेश्चन नंबर 197, वित्त आयोग के अध्यक्ष के लिए जरूरी है कि कोई क्या होना चाहिए? वित्त और बैंकिंग क्षेत्र का व्यक्ति हो, उच्च योग्यता वाला अर्थशास्त्री हो, न्यायपालिका का विशेषज्ञ हो, उच्च न्यायालय के न्यायाधीश का स्तर का, या फिर सार्वजनिक मामलों में अनुभव वाला व्यक्ति हो। कुछ लोगों ने आंसर ए कर दिया, बोले वित्त और बैंकिंग के क्षेत्र का व्यक्ति है तो ये होगा। कोई वो वित्त आयोग का वो काम करने वाला क्लर्क थोड़ी बनेगा, वो वित्त आयोग का अध्यक्ष बनेगा, समझ रहे हैं ना? यही चीज़ तो घुमाने वाली होती है। तो क्या इसका राइट आंसर? ऑप्शन डी, सार्वजनिक मामलों में अनुभव वाला व्यक्ति हो। देखिए आपने सोचा कि अरे ये जो है केवल वित्त और बैंकिंग के क्षेत्र का व्यक्ति हो, लेकिन ये आपके माइंड पे डिपेंड करता है क्योंकि वित्त आयोग का अध्यक्ष बनेगा, कोई क्लर्क थोड़ी कि वित्त और बैंकिंग के क्षेत्र का व्यक्ति हो। जाहिर सी बात है वित्त आयोग का अध्यक्ष बनेगा तो उसे नॉलेज होगी अच्छी, लेकिन उसके साथ उसे क्या होना चाहिए? सार्वजनिक जो नॉर्मल चीज़ें होती हैं उनका अनुभव होना चाहिए। क्वेश्चन नंबर 198, भारत के पहले चुनाव आयुक्त थे S P Sen Sharma, doctor Nagendra Singh, K B K Sundaram या सुकुमार सेन। बोले सर ये तो पढ़ा हुआ क्वेश्चन आ गया, हमने बहुत बार पढ़ा ये तो, कम से कम नहीं तो पचास साल बार पढ़ लिया होगा, हर बार ही आ जाता है। तो क्या हो गया इसका राइट आंसर? सुकुमार सेन, सबका आंसर आ गया डी। अब वर्तमान में चुनाव आयुक्त कौन है ये अच्छा बताएं, चलो कमेंट करके आज आप बताना कि वर्तमान में भारत के पहले चुनाव आयुक्त वो वर्तमान में कौन है चुनाव आयुक्त। क्वेश्चन नंबर 199, शून्यकाल में किसका विवेकाधिकार होता है? प्रधानमंत्री का, स्पीकर का, विपक्ष का नेता का या राष्ट्रपति का? मतलब वो अपने विवेक से होता है, किसका विवेकाधिकार होता है?
तो किसका होता है इसका right answer? Option B, speaker का, अध्यक्ष का। देखिए शून्यकाल जो होता है 12 से 1 के बीच चलता है, उससे शून्यकाल से पहले का समय जो होता है वो आपका क्या कहलाता है? प्रश्नकाल कहलाता है। देखते हैं क्वेश्चन नंबर 200 आज का। उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की पद की शपथ किसके द्वारा दिलाई जाती है? जलाई जाती है लिख दिया, कोई नहीं गाइस, थोड़ा टाइपिंग में हो जाता है। तो ये क्या हो गया? दिलाई जाती है, ठीक है। उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश के द्वारा, भारत के राष्ट्रपति के द्वारा, भारत के मुख्य न्यायाधीश द्वारा या राज्य के राज्यपाल द्वारा। तो उच्च न्यायालय के न्यायाधीश की पद की शपथ किसके द्वारा दिलाई जाती है? जल्दी से बताएं, कमेंट करें। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश द्वारा। न न मतलब ये तो गलत हो गया गाइस, सॉरी सॉरी। उच्च न्यायालय के न्यायाधीश की पद शपथ किसके द्वारा? तो ये राज्य के राज्यपाल के द्वारा। वो थोड़ा सा मैं जिला वाला समझ रहा था, मेरे दिमाग में मैंने सोचा ये जिला के करे जाते हैं। देखिए उच्च न्यायालय के बारे में मैं थोड़ा बता देता हूँ। इसका आपका जो आता है अनुच्छेद 217 में आता है उच्च न्यायालय। और जो न्यायाधीशों को नियुक्त करता है वो क्या है? सुप्रीम कोर्ट जो होता है, सुप्रीम कोर्ट का मुख्य न्यायाधीश राज्य के राज्यपाल के परामर्श पर राष्ट्रपति द्वारा उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति की जाती है। और इसे उच्च न्यायालय के न्यायाधीश को शपथ कौन दिलाता है? राज्य का राज्यपाल। अच्छा, राज्य के राज्यपाल को शपथ कौन दिलाता है? तो वो दिलाता है उच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश। और राज्यपाल की नियुक्ति कौन करता है? राष्ट्रपति, आर्टिकल 155 के तहत। देखिए मैंने कितने सारे आपको क्वेश्चन बता दिए। गाइज हमारी वीडियो कैसे लगी और अपना कमेंट करके ज़रूर बताएं कि सर हमारे इतने क्वेश्चन अब ठीक होने लगे हैं। गाइज जब तक आप 1000 क्वेश्चन पर पहुंचेंगे तो आपकी polity इतनी बढ़िया हो चुकी होगी, आपके यूपीएसआई और यूपीएससी लेवल और जितने भी छोटे-छोटे एग्जाम्स हैं आपके NTPC, group D, CGL, CHSL सभी के लिए बहुत बेस्ट वीडियो। और गाइज ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और हमारे टेलीग्राम चैनल Pariksha Guru एकेडमी को ज्वाइन करें। घर पर रहें, सेफ रहें और अपने बराबर अपने आसपास देखें, अगर कोई गरीब है या कोई मजदूर लेवल है तो उसकी मदद करें। Okay, bye.